हेलो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो मेरी किसी रेसिपी से जुड़ी हुई नहीं है। बहुत टाइम से मैं आपके साथ एक वीडियो ये शेयर करना चाहती थी और उस टाइम मेरे पास कुछ ऐसा आ, कुछ सबूत या कुछ दिखाने के लिए नहीं था, पर आज है तो आज मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर करना चाहती हूँ और चाहती हूँ कि आप भी सावधान रहें ऐसे फ्रॉड से। आज के टाइम में बहुत ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है। तो मैं सबसे पहले आपको एक वॉइस मैसेज सुनाती हूँ, आप पहले उसको सुनिए, उसके बाद हम आगे बात करेंगे।
अ, नहीं अभी तो इसमें कुछ दिखा नहीं रहा है ऐसा।
जमा नहीं हुआ है।
जमा हो गया है क्या?
वही तो बता रहा हूँ, जमा अभी तक नहीं हुआ है, इसीलिए तो बता रहा हूँ मैं।
अरे भैया ये कैशबैक वाला ऐसे ही रहता है गड़बड़ ऐसे ही होगा कुछ मिस्टेक वाला।
सुनिए मेरी बात को, अभी आपको
अच्छा मुझे कैशबैक क्यों मिल रहा है? मैंने अभी फ़ोन पे तो कुछ यूज़ किया नहीं है।
आपको ये Covid-19 की वजह से कैशबैक दिया गया, आपका नंबर सेलेक्ट हुआ था फोन पे में, समझे?
अच्छा।
इसीलिए दिया गया आपको, इसीलिए तो बता रहा हूँ, अभी आपको रिसीव करवा के बैलेंस भी चेक करा दूंगा।
पर जैसे मैं यूज़ तो करती नहीं हूँ इसको तो भी।
उसमें आप अकाउंट ऐड किए हैं ना?
हाँ हाँ अकाउंट नंबर है उसमें मेरा।
हाँ, तो उसी में बैलेंस जाएगा, आप कर नहीं रहे हैं तो कैसे जाएगा बैलेंस?
पर आपने बताया ना जैसे जैसे तो मैंने इस पे किया ना पे पे ऐसे टिक किया।
आप अभी तक नहीं किए हैं और नहीं गया है अभी तक बैलेंस आपको।
अरे पर पहले वाले में तो मेरे को मैसेज आया अब अभी वाले में अभी नहीं आ रहा है मेरे ख्याल से दो बार में नहीं हो रहा होगा। पहली बार वाला आपने दिया था ना तो उस पर मैंने एक्सेप्ट कर लिया था वो पे वाला तो मेरे अकाउंट में दिखा रहा था कि क्रेडिट हो गया है।
मेरी बात तो अभी आप बैलेंस चेक किए तो वहाँ बैलेंस आपको दिखा?
हाँ हाँ उस पहले वाले वो उसमें दिख रहा है अभी वाले में नहीं हो रहा है कुछ।
तो मैं आपको जब बता रहा हूँ आप अभी तक नहीं हुआ है।
नहीं नहीं मैं बता रही हूँ आपको मेरे ख्याल से ये ये कैशबैक वाला जो है ना ये एक ही बार एक्सेप्ट होता होगा ये दूसरी बार वाला नहीं हो रहा है क्योंकि वो पहली बार वाला एक्सेप्ट हो गया है।
मेरी बात को सुनिए आप। वहाँ जब तक आप बैलेंस नहीं चेक कीजिएगा ना ऊपर में।
अरे पर मेरे फ़ोन में मैसेज आ जाता है ना अकाउंट में कुछ पैसा कटता है या आता है तो मैसेज आ जाता है तो इसलिए मेरे में वो दिखा रहा है कि पैसा आ गया है चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे।
आप मेरी बात को समझ रहे हैं?
हाँ हाँ आपने जैसा जैसा बताया मैं तो वैसा वैसा ही कर रही थी ना।
हाँ, तो अभी बेल आइकन को टच कीजिए तो देखिए अभी आपको दोबारा वहाँ दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, चेक कीजिए तो। फोन पे में।
कुछ नहीं दिखाई दे रहा है अभी तो।
आप ज्यादा होशियार बन गए हैं क्या?
अब आप जैसा जैसा बता रहे हैं मैं वैसा ही तो कर रही हूँ।
नहीं, आप ज्यादा होशियार हो गए हो गए हैं क्या?
होशियार तो आप हैं तभी तो आप कैशबैक दे रहे हैं।
आप ज़्यादा होशियार हो गए हैं।
भाई कैशबैक आपकी तरफ से आया है, मैं कैसे होशियार हो गई? आप जैसा जैसा बता रहे हैं मैं तो वैसा ही उस पर टिक करती जा रही हूँ।
तो आप तो आप आप सारे को डिक्लाइन कर रहे हैं तो रिसीव कैसे होगा?
अब भैया पढ़े लिखे तो है नहीं, अब मुझे क्या पता है, शायद हो जा रहा होगा कुछ। अब पहले वाले में तो आ गया पैसा, अब नहीं आ रहा है, आप बोल रहे डिक्लाइन हो रहा है।
आप डिक्लाइन कर रहे हैं।
अरे मैं डिक्लाइन क्यों करूँगी, मेरे को चाहिए ना, जब फ्री में कैशबैक मिल रहा है तो क्यों नहीं कोई लेगा।
सुनिए, आप इस तरह मत बोलिए, ठीक है?
अरे भाई पर कैशबैक तो आप दे रहे हैं ना।
आप अभी तक रिसीव नहीं किए, मैं आपको जिस तरह बोलूँगा उस तरह कीजिए और वहाँ बैलेंस चेक कीजिए, ठीक है?
तो फ्रेंड्स, इससे ज़्यादा मैंने इस बात को नहीं बढ़ाया और इसकी शुरुआत में भी जो शुरुआत हुई थी मैं आपको वो वैसे बता देती हूँ क्योंकि मुझे याद नहीं था उस टाइम रिकॉर्ड करना, मेरे दिमाग में आया नहीं था। तो सामने वाले ने बोला मेरे से कि आपको दो दिन पहले नोटिफिकेशन भेजा गया है फ़ोनपे पे, आपने चेक नहीं किया, आपको चार हज़ार नौ नौ सौ निन्यानवे का कैशबैक मिलना था जिसको आपने अभी तक रिसीव नहीं किया है। तो ये चीज़ मेरे साथ पहले भी हो चुकी है, इसलिए मैं इस चीज़ से अवेयर थी, पता था मुझे कि अच्छा ये कैसा कॉल है। फिर भी मैंने सोचा कि चलो YouTube पे आप सबको भी दिखाने के लिए रहेगा कि किस तरीके से फ्रॉड कॉल्स आते हैं और आपको कैसे सावधान रहना है, इसलिए मैंने ये थोड़ी सी बस बात इससे की, वरना हो सकता है मैं पहले ही फ़ोन कट करके उसको ब्लॉक कर देती। तो उसने जब बोला कि फ़ोन पे खोल के देखिए, तो उस पर उन्होंने तुरंत फिर मैसेज भेजा और मैसेज में लिखा हुआ था कि पे और जो नाम था शायद पायू या कुछ लिखा हुआ था कि आपको चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे और पे। तो सामने वाला इंसान बोल रहा है कि आप उसको पे पे क्लिक कर दीजिए और आपके अकाउंट में कैशबैक मिल जाएगा तुरंत के तुरंत। तो मुझे पता था, तो मैं उसको बार बार डिक्लाइन कर रही थी, हालांकि उसको पता चल रहा चल जा रहा था, पर मैंने उसको बेवकूफ़ बनाया कि नहीं मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो गया है ये चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो thank you. तो वो फिर चिढ़ गया था कि कि ये बेवकूफ़ बना रहे हैं क्या, कि ज़्यादा होशियार बन रहे हैं आप सब। तो इस वजह से उसने मुझसे बाद में ये कहा था कि जब पैसा रिसीव ही नहीं हुआ है तो फिर आपको कैसे इधर से मिल गया क्रेडिट होके। तो इस सब चीज़ों से बहुत सावधान रहे, जिसको पता है ये सब चीज़ें या जो पढ़े लिखे हैं फिर भी वो समझ जाते कि उनको कैसे बचना है। जो बुज़ुर्ग होते हैं या जो पढ़े लिखे नहीं होते होते हैं उनको नहीं समझ आता है, सोचते हैं कि हो सकता है कैशबैक मिल रहा होगा। तो प्लीज़ इन सब की बातों में बिल्कुल भी ना आए। आगे मैं आपको दिखाती हूँ एक मैसेज, उस मैसेज में भी साफ-साफ लिखा हुआ है कि पायू ने रिक्वेस्ट किया है फ़ोनपे पे चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे का will be debited from your account. जब हम इसको रिक्वेस्ट को अप्रूव कर लेंगे तो ये पैसा हमारे ही अकाउंट से कट जाएगा। तो अगर कभी कैशबैक मिलना भी होता है तो वो कभी भी कोई मैसेज आपको अप्रूवल के लिए नहीं भेजता है, वो अपने आप ही आपके अकाउंट में कैशबैक आ जाता है। तो इन सब चक्करों में बिल्कुल भी ना पड़े, सावधान रहे, सुरक्षित रहे। बस ये वीडियो में मुझे बस आपको इतना ही बताना था कि इस कोविड की वजह से बहुत फ्रॉड कॉल्स बढ़ गए हैं, तो इस चीज़ से आप लोग अपने को, अपने से जुड़े लोगों को, सबको इस चीज़ के बारे में बताएं कि इन सब कॉल्स में बिल्कुल भी ना फंसे।
इस वीडियो में आपको मैं लाइक और सब्सक्राइब के लिए नहीं बोलूँगी क्योंकि ये वीडियो सिर्फ मैंने एक नॉलेज के लिए बनाई थी। Thank you for watching.